सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। Investment Classes में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, उनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम डिटेल में कवर करेंगे। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे निफ्टी 50 लिमिटेड के बारे में। सो अगर हम निफ्टी 50 की बात करें, आज के दिन हर किसी को ल-, मतलब ऐसा लगा था, हर कोई सोच रहा था कि आज के दिन निफ्टी 50 एक ऑल टाइम हाई टच करेगा, बट ऐसा हमें, अ, मतलब बिल्कुल भी देखने को नहीं मिला। अगर हम इसकी लेवल की बात करें तो लगभग लगभग हमें ऑल टाइम हाई के आसपास ही जाते हुए देखने को मिला था। जैसे कि अगर हम निफ्टी के ऑल टाइम हाई की बात करें तो 8000 आप देख पाएंगे 887 के, और आज के दिन की निफ्टी की ऑल टाइम हाई की बात करें आज के दिन की तो 8881, मतलब सिर्फ सिक्स पॉइंट की ये मतलब गैप थे। अगर इस लेवल को 6 पॉइंट को अगर वो अचीव कर लेते और थोड़ा सा अगर निफ्टी तेजी दिखा देता तो शायद से आज के दिन आपको निफ्टी 50 एक ऑल टाइम हाई आपको ज़रूर टच करते देखने को मिल जाएगा। सो नो डाउट बस एक नॉर्मल फॉर्मेट है, आपको पता है कि आज नहीं तो कल, नहीं तो कभी, तरसों नहीं तो परसों, 6 मंथ बाद, एक साल बाद कभी न कभी निफ्टी एक ऑल टाइम हाई ज़रूर टच करेगा ही करेगा। क्योंकि अगर हम इसके लॉन्ग टर्म जर्नी की बात करें तो अप एंड डाउन ज़रूर आएगा, बहुत सारे ऑब्स्टिकल आएंगे, अप्स एंड डाउन्स आएंगे, बहुत टाइम तक निफ्टी 50 एक ही रेंज बाउंड रहेगा, लेकिन ऑटोमेटिक आपको पता है लॉन्ग टर्म ये आपको ग्राफ ऊपर ही जाते देखने को मिल जाए। सो नो डाउट हर कोई सोच रहा था कि आज के दिन आपको एक शायद से एक ऑल टाइम हाई देखने को मिल सकता है, तो करीब उसी के करीब गए थे, लगभग सिक्स सिक्सटी पॉइंट की, अ, गैप थे। तो नो डाउट आज ब्रेक नहीं किया तो कभी ना कभी ये ब्रेक ज़रूर आपको करते देखने को मिल जाएगा। सो हमारा फोकस बस एक नॉर्मल फॉर्मेट है जो कि आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने सारे पॉइंट को कवर किया। हमारा फोकस हमेशा एक इन्वेस्टर हमारी कंपनी के ऊपर होना चाहिए, हमारे इंडिविजुअल स्टॉक के ऊपर होना चाहिए, जिन स्टॉक के ऊपर हमने इन्वेस्टमेंट किया। सो, सो उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक को हम कवर करेंगे जिनमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे। उसमें से पहला स्टॉक की अगर हम बात करें सो दोस्तों paras difence. सो अगर हम paras difence की बात करें, आज के दिन भी इन स्टॉक में हमें जो तेज़ी है वो हमें कंटिन्यू देखने को मिले, लगभग छः साढ़े छः परसेंट की तेज़ी। और पिछले 5 दिन के परफॉर्मेंस की बात करें तो लगभग 8-9% का आपको अच्छे खासे तेज़ी देखने को मिल जाएगा। और आपको पता है ये जो तेज़ी है पूरे 5 दिन की तेज़ी नहीं, सिर्फ और सिर्फ 2 दिन की तेज़ी है। एक तो आपने देखा होगा 16 जून को यानी फ्राइडे को, और आज एक 19 जून को यानी कि आज के दिन। तो बहुत ही 2 दिन में बहुत ही स्टॉक शानदार तेज़ी दिखाते देखने को मिला। और इसके पीछे का रीज़न भी आपको पता है कि कंपनी को एक बहुत ही शानदार ऑर्डर मिलते हुए देखने को मिला था फ्राइडे के दिन, लगभग 53 करोड़ के एक ऑर्डर मिला जो कि डी आर डी ओ के साइड से। तो जैसे ही ऑर्डर मिला तब से लेके अभी तक स्टॉक में हमें एक अच्छे खासे पॉजिटिव मोमेंटम बनते हुए देखने को मिला। सो नो डाउट ऑर्डर अगर मिलता है तो कंपनी के आने वाले टाइम में जो कंपनी के नंबर आएंगे उसमें भी आपको अच्छे खासे बढ़ोतरी, मतलब अच्छे खासे आपको कंपनी के नंबर देखने को मिलेगा। सो ऑब्वियसली नंबर देखने को मिलेंगे तो सेल्स इंक्रीज होगा, सेल्स इंक्रीज होगा तो प्रॉफिट, प्रॉफिट इंक्रीज होगा तो ईपीएस, तो ऑटोमेटिक उसके मोमेंटम आपको स्टॉक प्राइस में ज़रूर देखने को मिल जाएगा। सो अगर हम वैसे भी paras difence कंपनी की बात करें, कंपनी बिजनेस वाइज बहुत ही अच्छी कंपनी है, कंपनी एक प्राइवेट सेक्टर कंपनी वो तो आपको पता है। कंपनी के मेन चार कोर सेगमेंट देखने को मिल जाता है, जो कि आप देख पाएंगे फोर मेजर सेगमेंट देखने को मिल जाता है, जो कि डिफेंस और स्पेस, उसके बाद डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक की बात करें, हैवी इंजीनियरिंग की बात करें और इलेक्ट्रॉनिक हम प्लस पोटेंशियल की अगर हम बात करें तो, तो चार कंपनी के मेन कोर सेगमेंट देखने को मिल जाते हैं, जो कि फ्यूचर ओरिएंटेड कंपनी के सारे सेगमेंट देखने को मिल जाते हैं। और कंपनी के एक रिस्की पॉइंट की बात करें तो कंपनी सिर्फ दो या ढाई हज़ार करोड़ के मार्केट कैप है, यानी कि हाईली रिस्की, बहुत ही ये वॉलेटाइल वाले स्टॉक आपको देखने को मिल जाएगा। और आप इसके मैक्सिमम चार्ट को भी देखोगे, हाल ही में कंपनी के हमें आईपीओ देखने को मिला 2021 में, जो आईपीओ था इसके बहुत ही धमाकेदार, बहुत ही सॉलिड आईपीओ देखने को मिला, सॉलिड लिस्टिंग के देखने को मिला। उसके बाद, उसके बाद भी ये रुका नहीं, ये 420 से 490 से सीधा स्टॉक हमें 1200 तक या फिर उसके भी ऊपर जाते हुए हमें देखने को मिला था। और उसके बाद आपको पता है जो स्टॉक में तेजी रहते हैं डेली बेसिस पे, उन स्टॉक को आपको हर जगह पे आपको देखने को मिल जाएगा, आपको न्यूज़ चैनल के ऊपर भी देखने को मिल जाएगा। और खासकर रिटेल इन्वेस्टर बिना सोचे समझे स्टॉक को टॉप पे खरीदा। मैं तब से आपको बोल रहा हूँ, लगभग डेढ़ साल हो गए कि अगर आपने टॉप पे खरीदा तो गलती तो आपने ज़रूर किया होगा, क्योंकि भागते हुए स्टॉक को कभी भी खरीदना नहीं होता, खास करके ऐसे न्यू स्टॉक को। फिर भी अगर आपने खरीदा, होल्ड कीजिए। कंपनी बिजनेस वाइज बहुत अच्छे है, रिस्की कंपनी ज़रूर है, न्यू कंपनी ज़रूर है, छोटी कंपनी ज़रूर है, लेकिन बिजनेस वाइज बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो फ्यूचर ओरिएंटेड सेगमेंट है सारे, तो आने वाले टाइम में ये भी कंपनी एक शानदार परफॉर्मेंस ज़रूर दिखा सकते हैं। आपके पास ऐसे अगर ऑर्डर मिलता रहा तो ये स्टॉक भागता जाएगा और आपके लेवल तक ज़रूर आ जाएगा। तो प्लीज़ कंटिन्यू करके ज़रूर चल सकते हो। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा so Prince pipe fitting limited. So अगर हम प्रिंस पाइप फिटिंग लिमिटेड की बात करें, इसमें भी आज के दिन एक अच्छे खासे पॉजिटिविटी देखने को मिला, लगभग दो ढाई परसेंट की तेजी। पिछले पाँच दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो तीन सौ तीन परसेंट, एक मंथ में एटीन परसेंट, सिक्स मंथ की बात करें तो दस साढ़े दस परसेंट, और अगर हम पिछले एक साल के परफॉर्मेंस की बात करें तो ट्वेंटी टू से लेकर ट्वेंटी थ्री परसेंट के एक अच्छे खासे हमें रिटर्न बनते हुए देखने को मिले। लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट चीज़, मैंने इससे पहले एक पॉइंट को मैंने आपको कवर किया था कि ब्रेकआउट। सो काफ़ी दिनों से ये जो लेवल है प्रिंस पाइप ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, और मैंने आपको बताया हाल ही में जब कंपनी के नंबर आए क्यू फोर के, सो अगर इस लेवल को वो ब्रेक कर देता है, जो कि बहुत ही एक साल के ब्रेकआउट आप बोल सकते हो, तो उसको अगर ब्रेक कर देता है तो एक अच्छे खासे मोमेंटम आपको ज़रूर देखने को मिल सकता है। और ऐसा क्यों? क्योंकि काफ़ी टाइम बाद एक अच्छे खासे तेजी आपको ज़रूर देखने को मिल जाएगा, लेकिन उसके बाद काफ़ी टाइम से स्टॉक हमें एक ही बॉक्स में पाँच सौ या छः सौ के रेंज पे स्टॉक आपको ट्रेड करते देखने को मिल जाएगा। तो कंपनी के नंबर अगर अच्छे आते हैं और अगर उसने एक साल के ब्रेकआउट को दे दिया तो एक अच्छे खासे आपको मोमेंटम, अच्छे खासे आपको रैली ज़रूर दिखाते देखने को मिल सकता है। सो अगर हम कंपनी के नंबर की बात करें इस बार क्यू फोर के, तो अच्छे नंबर देखा है, लेकिन मैं थोड़ा सा और बेटर उम्मीद कर रहा था इस कंपनी से, क्योंकि जिस हिसाब से एस्टर लिमिटेड ने अच्छे नंबर दिखाए, सुप्रीम ने इतने धमाकेदार नंबर दिखाए, ऑल टाइम हाई नंबर दिखाए। तो मैंने मैं इतना उम्मीद करके चल रहा था कि प्रिंस पाइप बहुत फैंटास्टिक कंपनी, बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट कंपनी है, तो ज़रूर वो भी एक धमाकेदार नंबर या ईयरली बेसिस भी अच्छे नंबर दिखा सकता है। अगर ऐसा दिखा देता तो नो डाउट इस लेवल को भी तोड़ के एक ऑल टाइम ब्रेकआउट आपको ज़रूर दिखा सकता था। सो फिर भी अगर हम बात करें सो प्रिंस पाइप फिटिंग लिमिटेड की, तो ये जो उसने इस लेवल को अगर ब्रेक कर दिया, अगला हार्डल 700 के, अगर इसको ब्रेक कर दिया, जो कि जिस हिसाब से इसने मोमेंटम बनाया, अगर बाजार में थोड़ा बहुत ऐसे पॉजिटिव मोमेंटम बना रहा तो इस लेवल को वो आराम से ब्रेक कर सकता है। अगर इसको ब्रेक कर दे, उसके ऊपर अगर उसने सस्टेन दिखाए कुछ दिनों तक, तो शायद से आपको 800 के लेवल, उसके बाद आपको एक ऑल टाइम हाई भी ज़रूर देखने को मिल सकता है। देखो कंपनी की बात करें बिजनेस वाइज बहुत ही शानदार है, बहुत ही कमाल की है। तो अगर आपके पास है ये अप्स एंड डाउन चलता रहता है तो आप ज़रूर होल्ड करके चल लेना। किसी को एंट्री लेनी है तो स्टॉक थोड़ा भाग, या तो वो 700 के लेवल को ब्रेक करे, उसके ऊपर सस्टेन दिखाए कुछ दिनों तक, तभी उसमें एंट्री लेना, या फिर स्टॉक में थोड़ा बहुत गिरावट आ जाए, 600 तक आ जाए या 650 तक, तब चाहो तो आप छोटा सा स्टॉल में लगाने के बारे में विचार कर सकते हो। कंपनी की बात करें, कंपनी बहुत फैंटास्टिक है, लॉन्ग टर्म में ये भी प्लास्टिक प्रोडक्ट में एक बहुत धमाकेदार परफॉर्मेंस ज़रूर दिखा सकता है। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो एस्ट्रल लिमिटेड। सो अगर हम आज के दिन की बात करें, सो आज के दिन भी इन स्टॉक में हमें एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, और उससे भी इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमने सोचा था कि आज के दिन इसने 004 की एक ऑल टाइम हाई, मतलब 52 वीक नहीं, एक ऑल टाइम हाई हमें अचीव करते देखने को मिला। और इस पॉइंट को मैंने बहुत पहले कवर किया था, क्योंकि अगर आप इसकी रिटर्न को देखोगे पिछले एक मंथ की बात करें तो 20% और पाँच पाँच साल की बात करें तो 334%। और इससे पहले आपको बताया था कि अगर इस लेवल को वो ब्रेक करने के बाद ज़रूर आएगा, और जिस हिसाब से उसने मोमेंटम दिखाया, लगभग 1300 के लेवल से जो रफ्तार उसने पकड़ा, उसके बाद स्टॉक भागे जा रहे हैं, और इसके बीच में कंपनी के नंबर भी देखने को मिला, तो और स्टॉक को बूस्ट मिल गया और स्टॉक में रैली एक तरफा में रैली देखने को मिला। सो अगर आपके पास है बिंदास होकर कंटिन्यू करना, कंपनी लॉन्ग टाइम के लिए बहुत ही फैंटास्टिक कंपनी है। तो किसी को एंट्री लेनी है, या मैं आपको इतना कहता हूँ, स्टॉक एकदम ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, तो प्लीज़ इस स्टॉक पे खरीदना। देखो खरीदने के लिए आप किसी लेवल पे स्टॉक को खरीद लो, लेकिन आपको होल्ड करना आना चाहिए, क्योंकि अगर आप आज जाके स्टॉक को खरीद लोगे, सो मान लेते आप आज ही जाके स्टॉक को खरीदा एक ऑल टाइम हाई पे, और उसके बाद मान लो कभी कभी ये स्टॉक 20 20 30 30 40 परसेंट भी गिरता है, चलो मान लो 20 परसेंट गिर गया, 1500 तक आ गया, फिर आप पैनिक करोगे। तो इसलिए फिर भी अगर आप जाना चाहते ही हो तो मैं आपको इतना कह चुका, या तो 2000 के लेवल को ब्रेक कर दे, उसके ऊपर सस्टेन करे, उसके बाद एक स्टॉल में लगा देना, सिंपल सी। अगर और स्टॉक भागे जाए तो छोड़ देना, क्यू वन के नंबर देखना, उसके बाद क्यू वन के नंबर अच्छे आ जाए तो तेज़ी देख के भी स्टॉक को खरीद लोगे ना, वो अच्छे ही रहेंगे आपके पास। जिन्होंने क्यू फोर के नंबर देख के स्टॉक को तेज़ी देख के भी खरीदा होगा, तब भी उनके देख पा रहे इजीली प्रॉफिट बन गया। तो ऐसे होता है, स्टॉक को सिर्फ खरीदना इंपॉर्टेंट नहीं है, कंपनी के बिजनेस इंपॉर्टेंट होना चाहिए। कंपनी अगर बिजनेस अच्छे करेंगे तो आप किसी लेवल पे खरीदोगे, बस होल्ड करोगे तो आपका रिटर्न बनना तय है। तो अच्छी कंपनी आप खरीदना चाहते हो खरीद सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया कि 2000 के लेवल को ब्रेक करे, उसको बस सस्टेन दिखाए तभी खरीदोगे, अदरवाइज थोड़ा बहुत करेक्शन आ जाए या फिर क्यू वन के नंबर देखने के बाद। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो एच एल लिमिटेड। सो अगर हम एच एल की बात करें, आज के दिन में स्टॉक में जो तेजी है वो तेजी हमें मोमेंटम बनते हुए देखने को मिला, लगभग एक डेढ़ परसेंट की तेजी। पिछले एक मंथ की बात करें तो छब्बीस परसेंट, सिक्स मंथ में फोर्टी सेवन परसेंट और एक साल की बात करें वन ट्वेंटी सिक्स परसेंट और पाँच पाँच साल की बात करें दोस्तों थ्री ट्वेंटी सिक्स परसेंट। और स्टॉक एकदम आज के दिन एक एकदम ऑल टाइम हाई पे है। और इसके पीछे का रीज़न भी आपको पता है, लगातार कंपनी को ऑर्डर मिलते जा रहे हैं, लगातार कंपनी को प्रोजेक्ट मिलते जा रहे हैं, लगातार कंपनी के नंबर अच्छे आते जा रहे हैं। साथ साथ कंपनी 27 जून को इस शायद नेक्स्ट वीक या इसी वीक को आपको एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग देखने को मिल जाएगी, जिनमें कंपनी स्पीड भी दे सकते हैं, उनके चलते और भी हमें अच्छे खासे बाइंग देखने को मिल रहा है। सो अगर आपके पास है ज़रूर कंटिन्यू करना, तेजी देख के और स्प्लिट को देख के इस स्टॉक को इस टाइम पे बिल्कुल भी बाय मत करना।